नमस्कार दोस्तों, मैं पूनम आपका स्वागत करती हूँ आपके अपने cooking channel cook with Poonam में। दोस्तों, आज हम बटर बनाएँगे और बिल्कुल हम अमूल बटर जैसा ही बटर बनाएँगे, वो भी घर में, और बहुत ही कम इंग्रेडिएंट से ये बन जाता है। तो चलिए देख लेते हैं कि हमने इसको किस तरह से बनाया है और क्या-क्या इसमें हमने मिक्स किया है। आइए देखते हैं। तो ये देखिए, हमने ये दूध की मलाई है जिसको हमने चार पाँच दिन की मलाई करीब इकट्ठा कर ली है और इसको हमने फ्रीज़र में रखा था। फ्रीज़र में रखने से क्या होता है कि मलाई जो है महकती नहीं है, बिल्कुल भी इसमें स्मेल नहीं आती। तो इसको हमने दो घंटे पहले निकाल के रख दिया था और जब हल्का हल्का ये ठंडा हो तभी आप इसको फेंटें। तो एक हमने चम्मच ले लिया है जिससे हम इसको फेंट रहे हैं। दो से तीन मिनट ही हम फेंटेंगे तो ये बहुत अच्छे से फेंट जाएगा हमारा और इसका दूध जो है अलग हो जाएगा और ये मलाई जो है अलग हो जाएगी। और जो दूध निकालने के बाद जो मलाई बचेगी उसी से हम बनाएँगे बटर और बहुत ही टेस्टी बटर बनेगा, बिल्कुल अमूल जैसा, आप यकीन नहीं करेंगे। तो ये देखिए, अब ये धीरे धीरे जो है दूध छोड़ने लगा है और जब ये दूध छोड़ देगा पूरी तरह से फिर हम इसको छान के और निकाल लेंगे। तो ये देखिए, अब ये दूध सारे छोड़ दिया है, निकल गया है। तो अब हम क्या करेंगे, एक दूसरा बर्तन लेंगे और उस पर हम रखेंगे छन्नी और इसको सारा दूध हम छान के निकाल देंगे। हमने छन्नी इसलिए लगाया है क्योंकि जो एक्स्ट्रा इस पे गिरेगा बटर वो इस छन्नी में रह जाएगा, सिर्फ दूध छन के निकल जाएगा। तो इसलिए हमने इसको छन्नी में इसको छान दिया है और जो इसमें से बटर बचेगा उसको हम उसमें मिला देंगे जो एक्स्ट्रा बटर है, और उसी से अब हम बनाएंगे अपना बटर। तो चलिए हम देख लेते हैं कि हमने इसमें क्या-क्या ऐड किया और किस तरह से बनाया है। इस दूध को हम गर्म करके इसमें दही जमा देंगे और अगर आपका दूध फट जाता है तो आप इसका पनीर बना सकते हैं। अब इसमें से हमको जितना बनाना है बटर उतना हम मलाई निकाल लेंगे और बाकी का हम घी बना देंगे। तो अगर आपको ज़्यादा ज़रूरत हो तो आप सारे में बना लें और थोड़ी सी ज़रूरत हो तो आप थोड़ा बना के रख सकते हैं। तो अब हमने देखिए ये करीब दो से तीन बड़े चम्मच हमने ले लिया है मलाई और उसमें हमने डाल दिया है दो चुटकी नमक और थोड़ा सा हम इसमें फूड कलर डालेंगे येलो कलर का। आप अगर फूड कलर ना हो तो आप हल्दी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं।
और अब हमको इसको इतना फेंटना है कि एकदम ये फ्लफी हो जाए। तो इसको भी हम करीब दो से तीन मिनट फेंटेंगे और इतने में ही ये हो जाएगा। तो ये देखिए एकदम बिल्कुल फ्लफी हो गया है। तो अब हमको इसको एक एयर टाइट कंटेनर में नीचे हम बटर लगा देंगे। आपके पास अगर अच्छे से शेप का हो छोटा सा तो उसमें बना सकते हैं। और मैं ये टिफ़िन ली हूँ, उसमें मैं बना रही हूँ। तो इसको हम एक साइड से इस तरह से बराबर कर देंगे। और अगर आपके पास छोटा चौकोर डब्बा हो तो बहुत अच्छा उसमें बनता है बराबर से। और मैं इसी में बना के आपको बता देती हूँ। तो इसको हम इस तरह से अच्छे से बराबर कर देंगे चारों तरफ़ से। और उसके बाद हम इसको बंद करके ढक्कन और दो से तीन घंटे के लिए हम फ्रीजर में इसको डाल देंगे। तो तीन घंटे बाद देखिए हमने इसको निकाला है और अब हम इसको इस थोड़ा सा चक्कू से छुड़ा देंगे और बटर हम इसीलिए लगाते हैं ताकि ये आसानी से निकल जाए और उसके बाद हम इसको निकाल लेंगे। तो ये देखिए टिफ़िन में बनाने की वजह से थोड़ा सा हमारा ये मोटा पतला हो गया है एक तरफ़ से, लेकिन कोई बात नहीं है, बना है बिल्कुल एकदम परफेक्ट ये। और अब हम इसको कट करके दिखा रहे हैं आपको। चूँकि हमने फ्रीजर से तुरंत निकाला है तो थोड़ा सा ये टाइट है, अगर आप इसको बाहर रख देंगे तो हल्का सा ये मुलायम भी हो जाएगा। तो ये देखिए एकदम बिल्कुल अमूल बटर जैसा हमारा मक्खन बनके तैयार हो गया है। उम्मीद है आपको ये पसंद आया होगा और अगर पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, लाइक करिएगा और शेयर करिएगा और कमेंट करना तो बिल्कुल भी ना भूलिएगा। और जो बगल में घंटी का निशान है प्लीज़ उसको भी दबा दीजिएगा ताकि हमारे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। फिर मिलेंगे एक नए रेसिपी के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।